जैहिन इस वीडियो में समझते हैं C-17 ग्लोब मास्टर भारती रेस्प्यू मिसन के लिए कैसे संजी होनी परा डेट थी 6 जनवरी 2030 सब कुछ ठीक ठाक टेंग से चल रहा था उसी समय एक सोचल मीडिया पर एक ख़बर पहलती है कि तुर्की में भयावा उकम पाया है जिसे सुनने के बाद सभी लोगों का दिल जहल उठा भारतीय सरकार ने भी इस समझार पर खेल प्रकट किया और उसने कहा कि हम तुर्की की मदद करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं उसकी किसी भी तरह से हम मदद कर सकते हैं अभी हिंडन एयर बेस के अधिकारियों के द्वारा बताया गया कि हमारे पास सबसे बड़ा मालवाहत और रेस्क्यू करने वाला बीमान है जिसका नाम है C-17 C-17 हमारे पास एक ऐसा बीमान है जिससे हम तुर्गी की मदद कर सकते हैं और उससे हम राहत सामगरी पहुंचा सकते हैं किसी भी तरह से हम उसकी मदद कर सकते हैं तो सारी तयारिया होने लगी और उसकी तयारी की जाने लगी किस प्रकार से हम उसकी मदद करेंगे जहाजों को आदेश दिया गया कि आप तियार हो जाए और तब ही फैसला लेना था कि सबसे पहले जायेगा कौन यहां पर फैसला लिया जाता कि सबसे पहले NDRF की टीम जाएगी और उसके बात medical facilities वहां पर उगलत करवायेगी मेडिकल की टीम वहाँ पर जायेगी वहाँ उनको रेस्क्यू करने के लिए मदद पहुचाने के लिए फिर हम मेडिकल टीम को भेजेंगे इसके अगले ही दिन C-17 के साथ C-17 में वहां पर लेट करा दिया गया गया यह जो बहुत ही तेज चला या गया था क्योंकि rescue करना था वहां पर हमें मदद करनी थी क्योंकि भुकम पाया था जिसे बहुत ही भयावा है तुर्की में भयानक भुकम से हुए अताहत को rescue करने के लिए एक निसा चला रहे था जिसका नाम था Operation Dost • Operation दोस्त एक निसा चला रहे था जिसके तहए तोरकी से हम rescue कर रहे थे, rescue अब यहाँ चला रहे थे अगले कई दिनों तक वहां पर रहात सामगरी पहुंचाया गया गाड़ियों को पहुंचाया गया गया गैश्च टीमें गई मेडिकल की फैसलिटी वहां पर उपलंद करवाएगी नाल उन्हें बजाने में किसी भी प्रकार की कमी नहीं छोड़ी गई जैसे भी हो सका वहां पर मदब पहुचाएगी और उन्हें रेस्क्यू किया गया तुर्की में आयख भयावा भुकम से ठीक दो दिन पहले सुडान में भसे भारतियों को वहां से निकाला गया था CC17 ग्लोब मास्टर की मदद से ही तो कैसे विसाल माल वाहत और रेस्क्यू हवाई जहाज को इतने बड़े विमान को गर असल खरीदा गया था अमेरिका से मेरिका से CC17 माल वाहत वीमान को खरीदा गया था कब 2013 में 2003 में यह वीमान sixth संका में खरीदे गया थे कहासे अमेरिका से अमेरिका से खरीदे गए थे और जब ये 2013 में 10 विमान खरीदे गए थे तब इनकी कीमा जो थी वह पांच अरब डालर थी पांच अरब डालर थी अमेरिकी अरब डालर थी इसकी कीमा जब इन्हें खरीदा गया था कहां अमेरिका से कब खरिदा गया थाría दो हजार तेरा में उन्हें2013 में खरिदा गया था अमेरिकासे इस जहाद को खरिदने का में कारडीया था की इसकी चंटा थी की चमता थी बहुआ जाने की कपेश्टिक चुब आसीटन थी, और इसमें पूरी तरह आस्टर से लैस पर आस्टर मेर आस्टर से लैस्ग shave कर यह सच्छंता के साथ 120 साइन को के साथ यह पूरान भर सकता है और पूर पूर कहीं भी जा सकता है सीय पूरी यह सकता है इस मालवाहत कि बीमान कि किसी भी छोटे से छोटे रनवे पर और किसी भी बड़े से बड़े रनवे पर आखानी से लेंड कर सकता है और वहां से टेकफ कर सकता है यह सबसे जाता अच्छी बात है क्योंकि जो पहाडी इलाके रहते हैं वहाँ पर हम वहाँ पर इतिन जगह नहीं रहते हैं कि हम बड़ा रन्वे बनाए तो उन पर लेंड करने के लिए बहुत ही अच्छा है क्योंकि वहाँ पर कम रन्वे रहता है और रूर्सी पर यह कि इसे हम इजली सावानों को ड्रांसपोर्ट कर सकते थे इसमें हम आटिलीरों को पहुंचा सकते थे वहां पर चितनी गोला बारुट की कम्यों थी उससे पहुंचा सकते थे क्योंकि यह भारी मालवाइद बीमान है 2020 में अफगानिस्तान की रावधानी काबुल में हसे भारतियों को वहां से रेस्क्यू किया गया था इसी C-17 ग्लोव मास्टर बीमान की मदब से जो हमारा C-17 भिमान है यह हमारे लिए बहुत ही अड्वान की सकते हैं किसी भी खे Além को ज़रूत पर सकते हैं यहां से प्रश्क्यूंट करते हैं वहां से इंपर्स मतलब इक्सपोर्ट और इंपोर्ट का काम हमारा इसी बिमान से चलता रहेगा चलता है कि यह एक भारी माल वाहत बिमान है यह DC17 ग्लोब मास्टर की कहानी कि किस प्रकार भारती रेस्क्यू मिसर के लिए है संजीवनी साबित हुआ इस वीडियो में दी गए जानकारी को अब समझपा है इसी के साथ मुलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक की लिच्चे है